नेक्स्ट हमारी टर्म है एक्सपेंस अगर हम हिंदी में बात करें तो यहां पर एक्सपेंडिचर का भी मतलब क्या होता है खर्चा और एक्सपेंस का मतलब भी क्या होता है खर्चा ठीके पर अगर हम एकाउंट की बात करें तो एकाउंटिंग में इन दोनों टर्म को हम में जिसको हम further divide करते हैं इन three terms में capital, revenue and default revenue expenditure ठीक है और अगर हम देखें इसको detail में ठीक है तो इसमें हमने एक छोटी term ठीक है इसी का एक part हमने define किया है revenue expenditure ठीक है तो यह जो है हमारा आगे expense ठीक है यह क्या है यह revenue ही है ठीक है revenue expenditure ही है ठीक है यह revenue expenditure वो ही हम क्या बोलते हैं expense बोलते हैं ठीक है तो किती expense is the cost incurred ठीक है expense कौन सी है यह वो cost है वो खर्चा है incurred for generating revenue ठीक है जो आपने क्यों किया है ताकि आप revenue generate कर सकें ठीक है revenue का मतलब यहाँ पर क्या है income आमदन आपको पैसा आ सके ठीक है इसके लिए आपने कुछ खर्चे करने है ठीक है according to RN अब दिखो Anthony ने आपको क्या कहा है expense is a monetary monetary का मतलब जिसको पैसे में measure किया जा सके ठीक है expense is a monetary measure of inputs और resources ठीक है जो आपने inputs का मतलब use करने है resource साधन ठीक है consumed के लिए ठीक है और उसे फिर आपने क्या करना है consume करना है ठीक है तो expense क्या होते है वो monetary term है of inputs और resources की जो हमने क्या करने है consumed है ठीक है तो it is a value which has expired during the one accounting period ठीक है जिसकी value खतम हो जाएगी कब एक ही साल के बीच बीच में ठीक है it may be यह कौन-कौन से हो सकते है first cash payment such as salary के लिए wages के लिए rent के लिए जब आप cash payment करते हो ठीक है किसी को पैसे दे देते हो ठीक है अब देखो यहाँ पे हमने एक बात क्या पड़ी थी सबसे पहले वारी expenditure is amount spent जो हमारी जेब से चला गया है और liability अब भी जाने वाला पड़ा है ठीक है पर अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे इसने क्या लिखा है cash payment जो जेब से जा चुकी है ठीक है such as salary होगी wages होगया rent होगया ठीक है यह क्या होते है expense जो चले गए है ठीक है इन दोनों में difference है यह आपने दिखना है ध्यान से ठीक है और दूसरी तरफ हमारे पास क्या होते है हमारे assets ठीक है जो हमारे goods है वो तो जैसे हमारे पास packed आते हैं ठीक है ना depreciation का मतलब क्या होता है घसेंगे तो घसेंगे तो है यह नहीं दूसरी तरफ है asset asset हम किस purpose के लिए लेके आते कि हमने इनको reseal करना नहीं अब देखो आपके पास एक machine आई आपके पास furniture आया क्यों आया है क्योंकि आपने इसे क्या करना है use करना है आपना यह से बार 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 यूज करोगे जब आप यूज करोगे तो यह क्या हो जाएगा depreciate हो जाएगा तीक है यह क्या हो जाएगा depreciate यह घस जाएगा तीक है अब देखो जैसे हम एक furniture एक बहुत अच्छा table लेके आए है तीक है जो हम table लेके आए है है वो हम टेबल लेके आए हैं अपना कितने रुपे का मानलो रुपीज 5000 का ठीक है और अब हमने एक साल में इसे यूज किया ठीक है यूज करने के बाद अब यह जो हमारा टेबल है क्या यह 5000 का बिक जाएगा नहीं ठीक है तो अगर हम इससे सोचें कि इसको हमने कितना डेप्रिसियेट कर दिया है 10% तो हमने इसकी वैल्यो कितने निकाल दिया है 4500 यह हम वैल्यो आपको आगे जाके निकालनी बताएंगे कि यह depreciation की value आपने कैसे निकालनी है ठीक है यह हमारे पास एक chapter आएगा ठीक है तो यहाँ पे इसने ऐसी कहा है कि तो return of a part of fixed asset fixed asset का fixed assets का मतलब क्या होता है जो हमने reseal purpose के लिए नहीं खृ citoyते जो हमने use करने है यूज करेंगे तो वह depreciate होजाएंगे और जितना depreciate होगा वह business का क्या होगा all goes ठीक है और वह भी हमने क्या कर देना है अपने profit में से minus कर दे हैं ठीक हमने क्या सोचना है । 검찰 यह हमारा business का इतना क्या हो गया है expense हो डिकि ना का इतना हमारे पास खर्चा हो गया है profit में से हमने उसे क्या कर देंगे निकाल देना है ठीक है next है an amount return of out of current assets current assets हमारे कौन से होते हैं जैसे कि हमारे पास आएंगे debtors ठीक है debtors का मतलब इतना पैसा अभी हमने logo से क्या करना है लेना है ठीक है अब अगर इतना पैसा अपने लोगों से लेना है ठीके तो उन में से कुछ हमारे bad debt भी होंगे debt का मतलब क्या होता है कर्जा bad का मतलब जो डूब गया ठीके कुछ हमारे डूबेंगे भी ठीके तो वो amount जो आपने निकाल देना है वो भी किस में से निकलेगा profit में से क्योंकि इतना profit reduce हो जाएगा ठीके लोग हमें पैसा देंगे नहीं जिनको हमने किस पर सेल किया credit पर ठीके तो next decline in the value of asset ठीके जैसे की investment ठीके अगर आपने कुछ पैसा ठीके value of asset जो है जो invest कर रखा है asset जो आपकी है वो उनकी value कम हो गई है ठीके decline हो गई है ठीके outdated हो गए है या expire हो चुके है ठीके ना उन सबी को भी हमने profit में से क्या कर देना है minus कर देना है next cost of goods sold अब जो आपने goods खरीदे हैं वो हम बार बार खरीदेंगे तो जो आपने goods खरीदने में पैसा लगाया है minus किया है तो वो भी सारा क्या आजाएगा आपका expense होगा अगर आप ध्यान से देखो तो आपने किस के बारे में पढ़ा इसमें सारा ही इसमें हमने revenue expenditure के बारे में ही पढ़ा है ठीके तो ये क्या होती है revenue expenditure होते है जिनको हम क्या बोलते है expenses ठीके घर्चे ठीके यहाँ पर है expense कितने तरह के होते है expense होते हैं दो तरह के prepaid expense prepaid का मतलब जो हमने पहले ही दे दिये हैं और outstanding expense का मतलब जो अभी देने वाले पड़ी हैं ठीक है outstanding है ठीक है prepaid का मतलब जो हमने पहले ही दे दिये ठीक है it is an expense ये वो खर्ची है that has been paid in advance जो आपने पहले ही दे दिये ठीक है the benefit of which will available in the following year ठीक है अभी benefit हमने अगले सा लेना है जैसे अपना आपका किराया है आपना एक rent की घर पे उसमें रहे रहे हैं रैंट मानलो आप rent देते हैं कितना देते हैं 2,000 per month थेक है तो आपने पूरे साल का कितना देना है 24,000 थेक है पर आपने क्या कर दिया 30,000 दे दिया 6,000 आपने पहले ही दे दिया advance में दे दिया ठीक है और ठीक है अभी कौन सा मन्त चल रहा है मन्त चल रहा है में ठीक है आपने जून के महीने के 6,000 रुपे पहले ही दे दिये हैं एडवांस में ठीक है तो जब आप अगली बार दोगे तो 24,000 में से वो 6,000 माइनस करके दोगे तो it means benefit तो हमने लेना है उसका जून में पर हमने pay up कर दिया उसको में में ही pay कर दिया है ठीक है for example insurance premium जो है ठीक है 50,000 का देते हैं आप has been paid for the one year ठीक है एक साल के लिए आप देते हो जिसकी beginning का अप होती है एक अक्तूबर में ठीक है 2017 से शुरू होके उसका साल शुरू होता है एक अक्तूबर को शुरू हुआ है तो खतम कब होगा 30 सेप्टमबर को हो जाएगा ठीक है the financial year end financial year का end कब होगा 31 मार्च को financial year मैं अभी आपको बता के अटिंग के final accounts ठीक है जो बनते हैं वो 51 मार्च को बनत 2018 से 30 सेप्टमबर 2018 तक ठीक है 25,000 is paid in advance ठीक है तो वो कैसे कर रहा है advance में pay कर रहा है ठीक है does the amount of premium paid in advance 25,000 जो है वो क्या है prepaid expense इसका मतलब क्या है कि आपने यहां पे क्या बनानी है अपनी balance sheet ठीक है यहां पे हम ना balance sheet बनते हैं ठीक है जो balance sheet बनती है वो हमेशा 31 मार्च को ह बनती है ठीक है और जो P&L बनेगा वो भी 31 मार्च को ही बनेगा सिरफ आप टर्म समझो अकाउंट नहीं समझने आपने अकाउंट नहीं समझाएंगे सिरफ टर्म समझो अब देखो 31 मार्च को अब देखो आपने 1 अक्तूबर 2017 से कब तक पे कर दिया 31 स्वारी 30 2017 तक आपने तो पूरा साल ये लगा के चले हो ना कि 1 अक्तूबर 2017 से लेके 30 सेप्टमबर 2018 तक मैंने कितने पैसे पे कर दिये 50,000 रुपए मैंने पे कर दिये हैं ठीक है मेरा काम खतम हो गया पर इनों ने अकाउंट कब बना लिए 31 मार्च 2018 को बना लिए ठीक है कब बना ल 2020 में से ठीक है जो देखो अक्तूबर के बाद आप टाइम मार्च के बाद देखो एप्रल में जून जुलाई आउगस सेप्टमबर ठीक है ये 6 महिने के पैसे ते रखे हैं ना अल्रेडी 6 बाइट 12 ठीक है तो यहाँ पे कितना आ गया 225 ठीक है तो ये जो 50,000 रुपए है इस में से 25,000 हमने निकाल देनी है ठीक है ये क्या है आपका प्री पेड है आपने पहले ही दे दिया है इस साल तो हमारा जो एक्सपेंस है खर्चा है वो 50 का नहीं काउंट करेंगे ठीक है क्योंकि हमने P&L में प्रॉफिट exact देखना होता है कि इस साल का कितना निकला ठीक ह सिर्फ इस साल के खर्चे लेने होते हैं next year को कोई खर्चा नहीं लेना होता तो यहांपे हमने इस साल का खर्चा कितना काउंट करना है अपना सिर्फ 25,000 है माइनस कर देने हैं और ये हम किस साइड दिखा देंगे अपनी asset साइड इसको क्या बहुते है prepaid expense या फिर expense का नाम क्या है insurance कितना जाएगा यह 25,000 ठीक है इसका मतलब क्या है कि यह हमारे asset है संपत्ती है अगले साल हमारे इतने पैसे बच जाएंगे जब मैंने अगले साल उसको देने है तो हमने 25 तो पहले ही दे रखे हैं और कितने दे हम उसको 25,000 ठीक है अगले साल 30 सेप्टमबर तक क्योंकि हमने इन बिटवीड ही अपनी insurance क्यों है वह ली है ठीक है नेक्स्ट उसके बाग क्या है दस्त अमाउंट ऑफ प्रीमियम क्या होगा 25,000 प्रीपेड है ठीक है इट विल बी एकाउंटेड ऐस एन एक्सपेंस इन फाइनशल एर ठीक है यह 25,000 जो है यह तो एकाउंटेड होगा 31 मार्च तक ठीक है इन बैलेंस शीट में 31 मार्च दोहजार अठारा तक यह कैते विल भी शोन एस current asset ठीक है हमने जो यह आपको शो करके दिखाए इसको current asset बोलते हैं ठीक है यह fixed नहीं है क्योंकि अगले साल आते ही ठीक है within a six month इसने क्या करना है expense में चले जाना है ठीक है next outstanding expense outstanding expense क्या होते हैं जो खर्चे अभी होने वाले पड़े हैं अभी हुए नहीं देने वाले पड़ पैसे कितने देने आपने उसके 50,000 रुपए आपने किसी person को देने है ठीक है पर आपने उसको अभी कितने दिये हैं सिरफ 20,000 रुपए ठीक है 30,000 अभी वो आपसे लेने वाले हैं ठीक है आपने ना goods खरीदे हैं purchased goods चु है on credit उधार पे कितने के लिए 50 के ठीक है जिस में स इसे paid cash कितने कर दी 20,000 ठीक है 30,000 क्या है still to be paid अभी देने वाले पड़े हैं ठीक है तो यहाँ पे यह जो देने वाले पड़े हैं ठीक है आपने अभी दिये नहीं यह क्या है आपके outstanding expenses हैं क्या है यह outstanding expenses ठीक है तो यहाँ पे it is an expense है that has been incurred ठीक है जो क्या है आपने incur कियें बट खर्चा तो हो गया है ठीक है expense तो हो गया है but has not been paid पर अभी दिया नहीं जैसे कि goods तो आपके घर में पहुंच गी है पर पैसे नहीं दिये for example an audit has been conducted audit का मतलब क्या होता है checking ठीक है जैसे कि accounts की checking की जाती है ठीक है जो भी हमारी firm से हमकी checking की जाती है कि यह accounts बना रहे हैं यह पैसा दिखा रहे हैं यह ठीक tax pay कर रहे हैं कहीं कोई गबला तो नहीं कर रहे है ठीक है तो उनकी auditing होती है has been conducted by the firms of chartered accountants जो कौन conduct करते हैं CAs करते हैं ठीक है against which audit fees of 60,000 is payable हमने chartered accountants के कितने पैसे देने हैं 60,000 it means a liability देंदारी कितने की आगी 60,000 की has been incurred which is yet to be paid जो भी देने वाली पड़ी है अभी हमने chartered accounts को दीनी है अभी देने वाले पड़ी है ठीक है it is term as outstanding expense इनको हम क्या बोलती है outstanding expense बोलती है it is debitter to be handle account ठीक है यह चलो नहीं दो यह time यह हम आगे जाके पड़ेंगे ठीक है last chapter में चलो जी next हमारी अच्छी time आगी है income ठीक है आमदन अब देखो यह जो word है दो इन दोनों में बहुत जादा difference है income में और profit में income हम जर्नली लेते हैं कि हमें जितना पैसा कमाया है हमारी कमाई profit को भी हम ऐसे कहते हैं कि हमारी कमाई ठीक है पर देखो बचे मैं एक teacher हूँ ठीक है मैं कोनों एक teacher ठीक है जो teacher है वो क्या कमाता है income कमाता है ठीक है और जो businessmen होते हैं वो क्या कमाते हैं profit कमाते हैं ठीक है तो यह जो income है यह तो broader है हर एक person कमाता है ठीक है अब देखो जैसे एक person ने 500 रुपे का समान खरीता ठीक है cost थी 500 बेच दिया 600 रुपई का एक आम आदमी ठीक है businessmen नहीं है regular base पर काम नहीं कर रहा selling price 600 रुपे का उसने क्या कमा लिया है income कमा लिया है ठीक है profit नहीं कमाया पर अगर यही बंदा regular base पे काम करे daily यह काम करे फिर इसको हम क्या बोल देंगे उसका profit बोल देंगे ठीक है तो यह terms आपने ध्यान से देखनी है तो क्यते income is the profit earned क्यते income क्या होती है जो profit earned किया जाता है during an accounting period ठीक है जो कौन करेगा businessmen करेगा ठीक है accounting period मैंने आपको पहले ही बता दिया क्या होता है accounting period का मतलब जो भी period ठीक है आपके business ने adopt कर रखा है वो आपका financial year भी हो सकता है और accounting year भी ठीक है in other words में the difference between revenue and expense is termed as income ठीक है revenue में और खर्चे में ठीक है जो भी आपका difference आएगा ठीक है उसको हम क्या बोलते हैं income बोलते हैं ठीक है जैसे इसने example भी दे रखी है किती it is अगे हम आगे जाके पढ़ते है example it is a broader term than the term of profit देखो इसने ये बात बोल दिया है कि income एक broader term है profit से ठीक है and includes profit profit इसमें include है क्योंकि देखो यहाँ पे भी वेने example दी तो इस बंदे को profit तो हुआ ठीक है यहाँ पे profit तो हम बोलते हैं कि इसको profit हुआ है ठीक है तो यह profit इसके बीच में include है from the activities other than its operating activities ठीक है यहाँ पे पर कोई operational activities नहीं की जाती for example goods costing है 15,000 15,000 की तो goods की cost है cost का मतलब expense उपर इसने बताया revenue and expense तो expense कितने है 15,000 and sold sold का मतलब revenue जो आपकी income है आपकी जेब में आई है कितने आगे 21,000 आपकी जेब में आ चुके है ठीक है the cost of goods you sold 15,000 is expense है sale of goods 21,000 is revenue है ठीक है and the difference 6,000 क्या कमा लिए आपने income कमा लिए है ठीक है यह क्या होगी आपकी income ठीक है it can therefore क्याती be expressed as इसको कैसे express किया जाता है income को revenue minus expenses ठीक है revenue message अब खर्चे को minus कर देते हैं ठीक है अगर plus में आ जाए तो income होती है minus में आ जाए तो loss होता है ठीक है अब दिखो next अभी हम इन दोनों म में भी डिफरेंस घोता है अगर आप goods को बेचते हो goods term किस के इसके लिए उसकी जाती है बिंशनश में इसके लिए यूज्ष के पैसा कमा रहे हो ठीक है तो वह क्या होता है अगर आप assets को बेच के ठीक है आपने assets कोई बेचा ठीक है आपके पास machinery पड़ी थी कितने किती वन लेक की ठीक है अपने सेल कर दी है फाइफ थाउजेट में तो जो पाँच हजार रुपए आपके पास आया है ठीक है बढ़की आया है तो उसको हम क्या बोलती है गेन बोलते हैं हम उससे प्रॉफिट नहीं बोलते का वे भी ठीक है इसने यहाँ पर बताया उपर नहीं बताया आपको किया तब profit means income earned by the business ठीक है profit क्या होता है जो income earn की जाती है किसके दौरा businessman के दौरा from its operating activities ठीक है जब वो कोई operational काम करेगा उसके बाद उससे पैसा आता है जीव में ठीक है the activities carried out by enterprise to earn profit ठीक है जो भी enterprise हमने देखे थे different type of firms होती है ठीक है ना different type of businesses होती है उनके ज़्यादा दौरा जो भी businessmen बस regular base पे काम करेगा आपका कहने का मतलब इनका यह ही है कि जो भी regular base पे काम करेगा और income कमाएगा उसको हम क्या बोलते है profit बोलते हैं ठीक है for example profit earned from the sale of goods ठीक है आपने goods को sale करके जो कमाया है या फिर rendering of services या फिर services दी है किसी को भी ठीक है तो next उसके बाद है यहाँ पे gain ठीक है किता gain is increased in honors equity gain से मालिक की equity बढ़ती है ठीक है equity का मतलब मालिक की capital ठीक है capital को honors equity भी तो बोलते हैं ठीक है resulting from something other than the day to day earning ठीक है जिसका result day to day earning के साथ तो हमारी क्या होगी profit आएगा हमें ठीक है from irregular irregular का मतलब जो हमेशा नहीं आएंगे जैसे asset है हम कभी कहीं जाके एक बार बेचते हैं हमेशा नहीं बेचते हैं और non recurring nature यह कौन से होते हैं non recurring nature के होते हैं recurring nature का मतलब जो बार बार जैसे के revenue income हो रही है ठीक है बार बार हो रही है ठीक है ये कभी भी operating नहीं होती of the business but as incidentally to it such as gain ठीक है पर ये incidentally कभी कहीं कोई machine है इतनी superior machine हमने import की ठीक है करोडो रुपे की machine थी ठीक है पर वो क्या होगे outdated होगे जिस जो वो समान बना रही है वो आजकल market में बिकी नहीं रहा तो हमें मजबूरन incidentally वो machine को बेचना पड़ रहा है ठ तो अगर वो machine हमारी इंडिया में ठीक है आपकी company तो बढ़िया है बड़ा manufacturing आपने वो खोल रखा है project ठीक है तो अगर आप किसी को भी market में बेचोगे पर वो profit में बिक जाएगी तो उसे क्या कहेंगे हम gain कहेंगे ठीक है जैसे कि sale of land machinery investments ठीक है ये सारे क्या होते हैं gain होते इसके उपर income हुई है extra up को benefits मिले है तो वो सारे क्या हो गया आपका gain होगा ठीक है next है loss ठीक है loss दोनों के case में loss ही होता है ठीक है किती loss is the excess of expenses ठीक है of the period over its revenue अगर आमदन अगर income कम है खर्ची जादा है तो हमें क्या हो गया loss हो गया it decreases the honors equity इससे हमारे मालिक की जो equity है जो capital है जाएगी reduce हो जाएगी it is a broad term and include loss incur ठीक है यह एक broader term है ठीक है जिसमें include loss incurred in its operating activities ठीक है इसमें क्या होता है operating activities के according to operating activities में जो भी loss incur होता है या फिर money और money worth loss against which a firm received no benefits ठीक है या फिर कोई भी ऐसे term ठीक है जिसमें money received ही नहीं होता ठीक है जैसे कि अभी हमने कौन सी term पड़ी थी depreciation ठीक है तो ये भी क्या है loss है ठीक है जिसमें आपको पैसा रसीवी नहीं होगा और next cash और goods lost in theft ठीक है यहाँ पे अगर चोरी हो गई है आपके goods की ठीक है ना तो वो भी नहीं आपके पैसा जेब में आएगा and loss arising from events of non recurring nature जैसे कि आ आपने कोई fixed asset को ठीक है बेचा पर वो कितने की बीचे हैं बिके आपकी कम पैसे की बिके ठीक है तो वो भी क्या होगा हमारा loss होगा ठीक है तो पहले profit में तो हमने दो terms पड़ी थी profit और gain पर इसमें क्या है हमारी एक ही term है loss है इसका मतलब ठीक है next है हमारी term purchases purchases का मतलब हम क् करते हैं खरीदना कुछ भी खरीदना ठीक है पर एकाउंटेंसी में पर्चेजस के टर्म जो है वो बिल्कुल डिफरेंट है इसमें पर्चेजस का मतलब क्या आएगा सिर्फ गूड्स खरीदने जो आपने आपने री सेल पर्पस के लिए बेचने है ठीक है पर्चेजस जो टर्म आएगी वो सिर्फ गूड्स के लिए आएगी एसेट के लिए नहीं आएगी कभी भी तो कहते दे टर्म पर्चेजस इस यूज्ट फॉर एन एकाउंट तू रिकॉड पर्चेस ऑफ गूड्स जिसमें आपने goods खरीदने के लिए goods खरीदे हैं क्या करेंगे आप बेचेंगे या फिर आपने raw material जो खरीदा है ठीक है और उससे आप goods क्या करोगे produce करोगे for resale purpose क्या होना चाहिए resale ही होना चाहिए और for producing product ठीक है आपने produce करना है which are also to be sold ठीक है जो कि अपने produce करने के बाद बेचना ही है ठीक है तर्म purchases में अब क्या आजाएगा बोथ आजाएंगी चाहिए cash पर खरीद रहे हो चाहिए credit पर खरीद रहे हो ठीक है पर word के आएगा purchases goods purchased for cash our term as cash purchases बोल देंगे हम उसे और goods purchase on credit को हम credit purchase बोल देंगे ठीक है next उसके बाद है purchase return purchase return का मतलब जब आपने जो goods खरीदे हैं वो किसी भी कारणा आपसे आपने उसे return कर दिया वापिस कर दिया ठीक है तो उसको हम क्या बोलेंगे purchase return ठीक है और एक ज़्यादा तर use होने वाली term purchase return में returns out word है अब देखो यह out word कैसे आया यह ना हमारी shop है shop है दुकान है ठीक है तो दुकान में हम सामान क्या कर रहे हैं purchase कर रहे हैं खरीद रहे हैं तो सामान क्या हो रहे हैं आ रहा है ठीक है अगर हम सामान को वापिस करेंगे अब पता क्या हुआ सामान जो था ना मैंने मंगवाई तो थी 10 pieces मंगवाई थे ठीक है मैंने quantity मंगवाई थी 10 pieces ठीक है पर अब क्या हुआ उन्होंने मुझे दे कितने pieces दिये उन्होंने मुझे pieces दे दिये 15 ठीक है मैंने चलो 12 pieces तो रख लिए 3 मैंने क्या कर दिये return कर दिये वापिस कर दिये ठीक ह तो यहाँ पे यह जो हमारी purchases है यह हम किसी भी कारण यहाँ फिर क्या हो गया जो उसने मुझे goods भेजे थे वो क्या थे defector थे खराब थे गलत थे तो फिर भी मैं क्या कर दूँगी return कर दूँगी तो कोई भी कारण हो सकता है जब हम purchases क्या करते है return कर देते हैं सामान वापिस कर देते हैं अब देखो जो सामान शौप में आया था वो किसी कारण चला गया है it means return हो गया है out word out word का मतलब हमारी दुकान से चला गया है तो इसलिए यहाँ पे word purchases return भी आ सकता है ठीक है goods purchased may be return ठीक है कभी भी return भी हो सकते है maybe to the seller for any reason say they are defective हो सकते हैं कई बार ठीक है goods or return जो ऐसे वापिस भेजे जाएंगे उनको purchase return या फिर returns out word बोलते हैं ठीक है next है sales ठीक है जैसे हमने purchases बोला है purchases किसके लिए आती है हमेशा ही जब आप goods के लिए ही purchases term आती है इसी तरह ही sales term भी किसके लिए आती है goods के लिए ठीक है the term sale is associated with or used for sale of goods ठीक है किसके लिए associated है sale of goods के लिए जब आप goods को बेचोगे ठीक है goods के लिए sale word आएगा ठीक है next है these goods may be purchased for resale ठीक है यह आप resale के लिए भी खरीच सकते हो ठीक है और manufactured by the enterprises ठीक है या फिर enterprises के द्वारा क्या किया जा सकता है इसे manufacture करके भी बिच्चा जा सकता है ठीक है the term sales include both cash भी आजाएगा credit भी आजाएगा ठीक है when goods are sold for cash they are term as cash sales when goods are sold on credit they are term as credit sales ठीक है अब देखो sales return का मतलब भी सेम ऐसे होता है अगर किसी भी कारण आपने समान गलत दे दिया तो फिर customer क्या कर देगा आपको समान वापिस कर देगा ठीक है तो goods sold when return ठीक है goods जो आपने बेची है जब वो दुबारा आपके पास ही आ जाएगी return कर देगा कोई भी आपको by the purchaser they term as sales return उसको हम sales return भी बोलते हो returns in word अब देखो यह हमारी shop है shop में हमने बड़ी मुश्किल sales की बेच दिया ठीक है जो हमने sales की वो समान हमारा क्या हो गया है वापिस आ गया है shop में आ गया है तो it means sales क्या हो गी है return हो गई है आपकी sales का समान जो आपने बेचा था जो आपने बाहर निकाला था वो क्या हो गया है वापिस अंदर आ गया है तो हम इससे क्या बोलेंगे sales return भी बोल सकते हैं और इससे हम बोलेंगे return inward, inward का मतलब सामान वापिस आ गया है inward हो गया है, ठीक है next देखो next time है revenue from operations, ठीक है अब किते revenue from operation means revenue earned by an enterprise, ठीक है enterprise कोई भी sole proprietorship firm company कोई भी हो सकता है, ठीक है जिसने भी revenue income कमाई है, ठीक है किससे अपने operation से, ठीक है जो भी उसका operation है जैसे कि cycle बनाने की factory है, cycle बेचने के बाद जो भी आप कमाते हो, वो आपकी क्या होगी, revenue होगी, income होगी, आमदन होगी, ठीक है, from its operating activities, ठीक है, जो भी आप operating का मतलब operational activities कर रहें, operational का मतलब जो आपकी factory से related to activities है, ठीक है factory का मतलब कुछ काम हमारे factories में होते हैं, कुछ कमाम हमारे offices में होते हैं factory में हमारा क्या हम काम होगा जैसे अभी हमने example लिए कि हमारी cycle बनाने की factory है ठीक है, तो cycle बनाने के लिए जो भी हम खर्चे करेंगे ठीक है ना, अब सामान लाने का खर्चा, परचेज़स का जो खर्चा है, ठीक है ना, सामान अभी आ रहा है, रा मेटीरियल है, ठीक है उसको हमने मजदूरों के द्वारा बनवाना है, तो मजदूरों को हमें क्या देनी पड़ेगी, विज्जिस देनी पड़ेगी ठीक है ना, और हमें किराया देना पड़ेगा, लाने का, carriage, इनवर्ड का, ठीक है ना, तो यह सारे जितने भी खर्चे हैं, यह सारे खर्चों के ऊपर, ठीक है किया हम आगे जाके पढ़ेंगे next उसमें तीक है अब देखो यहाँ पे हैं इसने यह बताए कि इस सभी का treatment कैसे होगी यह treatment आप last chapter में अच्छे से सीख जाओगे next भी goods अब देखो goods क्या होते हैं हम बार बार पढ़ रहे हैं goods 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 टीक है goods क्या होते है goods are the physical item ठीक है physical का मतलब ज जो चीज हमें दिखाई दे ठीक है physical item हो जिसके कुछ physical ability हो ठीक है किते off trade विवपार की that are purchased to be sold ठीक है जो खरीदी है क्यों खरीदी है उसका purpose क्या है कि हमने उससे दुबारा बेचना है ठीक है the term applies to all the item making up the sales ठीक है इसमें वो सारी ही items आ जाएंगे ठीक है जो किस purpose से खरीद है ठीक है और purchases of business ठीक है या फिर business करने के ठीक है इसलिए खरीदी है कि हमने business करना है ठीक है starting differently they are stock in trade of enterprise ठीक है इसको हम stock in trade भी बोल सकते हैं ठीक है purchased or manufactured with the purpose of selling ठीक है अब इको stock in trade का मतलब जीनोंने खरीदा है या फिर manufacture किया है ठीक है उनके लिए ये word stock in trade आ जाता है stock in trade का भी यही मतलब है ठीक है तो इसको हम differently state कर सकते हैं अलग तरीके से बोल सकते है stock in trade stock का मतलब यह हमारे trade का व्यापार करने का एक stock है जिसको हम क्या बोलते हैं goods भी लिख सकते हैं ठीक है foreign enterprises dealing in home appliances ठीक है अगर कोई भी enterprise कोई भी shop कोई भी firm कोई भी company ठीक है deal कर रही है ठीक है home appliances से तीवी हो गया फ्रिज हो गया एसी हो गया यह सारे ही क्या है goods है ठीक है and for stationier ठीक है जो pen pencil पेचने वाला बन्दा है ठीक है stationer जो है እके लिए stationery क्या हो गी है goods हो गई है ठीक है तो ये क्या नामाएगा goods आएगा ठीक है अब देखो stock और inventory ठीक है inventory का मतलब क्या होता है अभी हमने goods पढ़ा है goods का मतलब क्या होता है जो ready समान होता है ठीक है न यहाँ पर stock and trade word जिसके लिए use किया जाता है ठीक है न कितने यहाँ पर inventory का मतलब क्या है stock या फिर inventory is a tangible asset है ठीक है tangible का मतलब जिसे हम देख सके छूँ सके जैसे उपर लिखा है एक physical item है held by enterprises for the purpose of sale ठीक है क्यों ली है कि हमने इसे बेचना है in ordinary course of business में ठीक है जो हम आम daily काम करेंगे for the purpose of using it in the production of goods ठीक है meant for sale ठीक है क्यों हमने इसे use करना है हम इसे sale करेंगे और पैसा कमाएंगे ठीक है stock कितने तरह का होता है mainly दो तरह का stock आप बार बार हर year देखोगे एक होता है opening stock और एक होता है closing stock ठीक है अब देखो मैं आपको एक account दिखा रही हूँ आपने ये account नहीं देखना आपने सिरफ term को समझना है account अब आपको समझनी आएगा ठीक है ये देखो जैसे कि ना यहाँ पे मैंने अपना business शुरू किया है 2018 में 2018 में मैंने अपना business शुर समान खरीदा बेचने के लिए समान खरीदा मैंने कितने का खरीदा 10,000 का उस में से मैंने बेच दिया समान कितने का बेच दिया मैंने 8,000 का ठीक है 10,000 का समान खरीदा 8 का बेच दिया आज मेरे जेब में मेरे पास कितने का stock पढ़ा है 2000 रुपे का stock पढ़ा है ठीक है इसको क्लोजिंग स्टॉक जो at the end of the year आपका बच गया next आ गया year हमारा 2019 यह जो समान हमारा 2018 में बचा है यह क्या हम बाहर थोड़ी ना फेंक दिते हैं ठीके ना वह हम अगले साल फिर यूज करेंगे तो यह हमारा क्या हो गया opening कीनिंग स्टॉक कितना हो गया दो हजार ऊपर हजार और फिर मेरे खरीद लिए कितना घरिदा दस canoe सामान ठीदे तोल में मेरे पास बारह हजार का समान आ गया começa जिसमें से मेरे बेच दिया से 1000 का इस बार मेरे पास कितने का समान बच गिया है 4000 ठीक है ना? तो यहाँ पे सुरी 6000 का समान मेरे पास बच गिया है ठीक है ना? तो मेरा closing stock क Concernal कितना आ गया 6000 ठीक है अब देखोben 2020 की बहत ले लो 2020 में मेरा opening stock कितना हो गया 6000 ठीक में जो पिछले साल बचा था ठीक है, 6,000 हो गया और इस बार मैंने फिर खरीद लिया समान, कितने का खरीदा, 10,000 का, मेरे पास टोटल 16,000 का समान था, जिसमें से मैंने 12,000 का समान क्या कर दिया है, बेच दिया है, आज मेरे पास समान कितने का पड़ा है, 4,000 रुपे का, आपको स the stock in hand, जो आपके हाथ में पड़ा है, in the beginning of the accounting year, जब आपके साल की शुरुआत होती है, अब देखो, इस साल तो मैंने अपना business 2018 में तो शुरू किया था, तो पिछले साल का तो stock मेरा कुछ भी नहीं था, zero stock था, यहां पे मैंने लिया ही नहीं, पर 2018 में मैंने सामान खरीदा इसमें से कुछ सामान भी कगया, कुछ बच गया, तो इस टाइम मेरा closing stock बच गया है, ठीक है, opening stock का यह देखो, यहां पे opening stock कितना क्या आएगा, जो stock in hand है, ठीक है, जो हमारे हाथ में है, कब है, in the beginning of the accounting year, ठीक है, जो भी आपका year है, 2019 उसके beginning में, शुरुआत में ही आपके previous year, यह previous year के का कौन सा end का stock है, ठीक है, next closing stock, closing stock is the stock in hand at the end of the current accounting period, ठीक है, जो आपके current accounting period है, 2018 चल रहे है न, 2018 में जो end में आपके पास बचे का वो क्या होता है, आपका closing stock, ठीक है, अब यह जो closing stock है, ठीक है, यह जो goods है हमारे, यह जो हमारी inventory है, इसको हम further कितने part में यह आपको already पता होगा, ठीक है, आपने पहले भी पढ़े होंगे यह terms, ठीक है, तो यहाँ पर क्या आएगा, first क्या है, stock और inventory of goods, ठीक है, inventory of, यहाँ पर stock word है, stock of inventory of goods, ठीक है, stock, goods और inventory, तीनों का एकी नाम है, ठीक है, in case of a trading concern, ट्रेडिंग का मतलब क्या होता है, जिनका व समान खरीदना और उसे बेच देना, री सेल कर देना, ठीक है, तो किती, इसमें, comprises stock, inventory of goods, रीमेनिंग अन्सोर्ट, ठीक है, यहाँ पर जो उनके पार, यहाँ पर क्या आगया, stock, और inventory of goods, ठीक है, यहाँ पर stock, stock का मतलब जो ready समान है, बेचने के लिए त्यार है, बेच दो ठीक है, तो यहाँ पर stock, goods, inventory in case of a trading concern, ट्रेडिंग का मतलब होता है, जिनका काम क्या है, बना बनाया समान खरीदना और उसे बेच देना, ठीक है, comprises stock of goods remaining unsold, ठीक है, तो यहाँ पर stock का मतलब जो उनके समान, देखो, यह दो words आपके पास बार बार आएंगे, एक तो word आएगा आपका purchases, और एक word आएगा stock, ठीक है, purchases जो word है, वो है हमारा expenses, ठीक है, पर्चेस हमारा क्या है, expense है, ठीक है, और stock हमारा क्या है, asset है, ठीक है, यह हमारा asset है, और यह हमारा expense है, purchases का मतलब अभी अभी हम खरीद के लेके आए हैं सामान को ठीके तो हमारा खर्चा हो गया हमारी जेब से पैसे गई है ठीके या फिर जाने वाले हैं दोनों ही आजाएंगे cash और credit दोनों ही purchases के term में आजाएंगे stock का मतलब जो अभी सामान जैसे कि अभी हमने closing stock पड़ा ठीके अब देखो आपको पता है दुकान दारी में क्या होता है एक बार जो इस साल में सामान निकल जाए निकल जाए ठीके क्योंकि अभी वो fashion में है ठीके अगले साल हमें यह नहीं पता कि वो सामान हमारा बिकेगा भी या नहीं बिकेगा ठीके तो इस तरह से वो क्या बन जाता है हमारी संपत्ती ही बन जाता है ठीक है हम एक तरह से उसे block समझते हैं कि ये पता नहीं अब बिकेगा या नहीं बने केगा ठीक है तो इससी तरह से यहाँ पर यहाँ हुआ है कि यह जो है इसे हम क्या बोलते हैं remaining unsold है जो बिकेगा नहीं बिका रही है वो अभी हमारे पास ही पड़ा है In the case of manufacturing concern अगर हम दूसरी तरफ से देखें जो हमारी manufacturing concern है It comprises processed goods manufactured for the purpose of sale इसमें कौन सी आ जाती है ये inventory ये माल कौन सा आ जाता है जो processed हो चुकी है goods है manufactured हो चुकी है त्यार माल है अब त्यार हो चुका है मतलब ये stock already है बेचने के लिए तो यहाँ पे ये stock दोनों ही चाही ये trading concern है चाहे manufacturing है इनका समान त्यार पड़ा है चाहे आप जब मर्ची इसको बेच दो अब ये term काफी बड़ी है जो ये line है इसका मतलब काफी बड़ा line It is valued इसको कैसे valued किया जाता है कैसे इसका पैसा निकाला जाता है at the cost or net recognizable value whichever is lower दोनों में से जो कम है उसके उपर इसका जो value है वो निकाली जाती है अब देखो जैसे न मैंने आपको बताया कि ये closing stock है ये बच गया हमारा समान 4000 रुपे का ठीक है अब देखो यहां पर पता क्या है हम ना अपनी ना एक टी-शर्ट बेच रहे थे टी-शर्ट जो थी वो इस गर्मियों के सीजन में बहुत अच्छी बिकी मेरी टीशन 500 रुपे की बहुत अच्छी टी-शर्ट बिकी इस साल ठीक है और मेरे पास ना अब आट प्रेजेंट 500 रुपे की अपने गोडाउन में रख दी है क्योंकि अभी गर्मी का सीजन खतम हो गया सर्दी आगी है तो फिर मैंने क्या कर दिया इससे गर्मी के सीजन की यह जो टी-शर्ट ही मैंने रख दी है गोडाउन में ठीक है अब देखो यह जो गोडाउन में रख दी है यह जो टी-शर्ट मेरी इस साल तो बिकी अगली बार अगले साल हो सकता है यह टी-शर्ट जो है यह आउटडेटर हो जाए कोई इसको 500 की पूछे ही ना यह मुश्किल से 4500 की बेचू या फिर 300 की हम जो सेल लगा देते हैं ठीक है ना जो हमारा मेटीरियल आउटडेटर हो जाता है ठीक है वो लगा के हम बेचेंज को ठीक है कम दामों में के हाँ भई ले लो कोई भी ले लो इसे ठीक है या फिर यह जो टी-शर्ट है इसके डिमांड इतनी ज़्यादा बढ़ जाए हो सकता है इन फ्यूचर ठीक है किसी की दुकान पे यह अवेलेबल ना हो सिरफ मेरी दुकान पे हो ठीक है और मेरी यही टी-शर्ट 700 की बेचाए कुछ भी हो सकता है यह तो नेक्स्ट येर की बात यह 400 की भी बिख सकती है 300 की भी और 700 की भी बिख सकती है ठीक है पर जब भी हमने अपने अकाउंटिंग्स करने है अब जब हमने अपने फाइनल अकाउंट्स बनाने है तो हमने हमेशे एंटिस्पेट करना है लॉसस को कभी भी प्रॉफिट्स को anticipate करते हुए नहीं चलना है हमने कभी यह यह नहीं सोचना कि in future मुझे profit ही होने वाला है ठीके हमने यह सोचना है कि मुझे in future क्या होगा loss होगा ठीके जिस case में मैं क्या देखूंगी इस case में हमने देखना है यह देखो लिखा है जो valued करेंगे हम जो closing stock की उसकी reality में naturalizable का मतलब जो market value market में जो उसकी value चल रही है ठीके है उस value में से whichever is lower दोनों में से जो कम है दोनों में से कम कौन है 300 तो अब हम इससे 4000 की नहीं लगाएंगे हम 300 into 8 कितना 2400 की लगा के इसे रखेंगे ठीके है तो यह जो closing stock होता है यह जो बचा हुआ समान होता है इसको हम कैसे value करते है cost or naturalizable value whichever is lower है ठीके next है stock और inventory of raw material ठीके raw material की stock of raw material raw material का मतलब कच्चा समान है जो अभी बनने के लिए अभी बनेगा ठीके न अभी हम उसकी जो process है वो अभी चलेगी अभी हम उसका कच्चा समान लेके आए है ठीके तो यहाँ है it comprises the stock of raw material used for manufacturing of goods laying unused ठीके अभी तो बढ़ा है यह ठीके जो अभी manufacturing होगा ठीके for example stock of clothes to be used for stitching shirts ठीके अभी cloth है अभी कपड़ा बढ़ा है हमारे पास अभी हम इसे use करेंगे और इससे क्या बना देंगे t-shirts या shirts बना देंगे ठीके stitch करेंगे इसे it is valued at cost और naturalizable value whichever is lower ठीके इसको भी हम कैसे करेंगे इसी तरह से क्यों यह भी stock है हमारे पास पड़ा हुआ है next work in progress work in progress का मतलब क्या है जो समान बन रहा है ठीके न अभी थोड़ा आदा बन चुका है आदा बनने के लिए रहता है ठीके it is stock that is process of being finished ठीके अभी finished होने जा रहा है जैसे अभी cloth है cloth की shirt बनने जा रही है जिसका अभी collar लगाना है और pocket लगानी है ठीके तो अभी बनने जा रहा है ठीके they are partially finished goods आदा तो बन चुका है it is valued at an aggregate of cost of raw material ठीके यह क्या है कहते है valued किया जाता है aggregate of cost of raw material की total cost ली जाती है total cost का मतलब जैसे की cost of labor wages इसमें add की जाती है other production cost ठीके जैसे की power fuel use किये जाती है power का मतलब electricity ठीके जो बड़ी बड़ी machine चलती है तो उसमें हमें बिजली की यूज़नी electricity नी यूज़ करते है हम वर्ड यूज़ करते है power क्योंकि उसमें हमें more volt की ज़रूरत जादा power की ज़रूरत पढ़ती है ठीके fuel fuel का मतलब उसमें जो oil जो petrol जो grease जो भी चीज़े आपको यूज़ करनी होती है ठीके तो ये सारी cost उसमें क्या होती है involved होती है ठीके ये हम practically करेंगे तो आपको ये terms जादा अच्छे से clear हो जाएंगे ठीके next उसके बड़ी ये term balance sheet में जो होगी ये हम बाद में करेंगे next है हमारा अब हम छोटी-छोटी terms ले लेते हैं बड़ी term बाद में करेंगे चलो देखो cost cost का मतलब क्या होता है cost it is the amount of expenditure ये expenditure का वो amount है incurred on और attributable to a specified article जो भी एक particular specified article product activity पे ठीके incur होता है ठीके जैसे की एक t-shirt है मैंने कितने की करीदी मान सो की बेची कितने की मैंने आट सो की ठीके तो मैंने 300 रुपे का क्या कर लिया profit का मा लिया ठीके तो ये क्या है इसकी cost है कीमत है ठीके amount of expenditure है incurred on और attributable or specified कोई भी एक specified कोई भी article या product या activity पे जो हम कहते हैं कि हमें इतना पढ़ गया इतने कीमत पढ़ गयी है ठीके इतनी cost पढ़ गयी है इसके ठीके लागत next है voucher vouchers क्या होते हैं कितने voucher is an evidence evidence होता है एक सबूत होता है of business transactions ठीके जिसमें आपके accountant या आपके आपका clerk होता है उसके द्वारा लिखा जाता है ठीके न evidence होता है एक सबूत होता है example of vouchers हम आगे पढ़ेंगे cash memo invoice bill receipt debit credit ठीके ये सारे आप आगे बनाओगे जाके ठीके ये vouchers जो है ये business की transactions की lane देन दिखाते हैं क्या debit हुआ क्या credit हुआ ठीके next discount discount का मतलब होता है छूट देने discount देना it is the reduction in the price of goods ठीके ये क्या होती है reduction होती है आपको goods के price के उपर reduction मिल गई जैसे कि समान था 500 रुपे का समान था उसने आपको 50 रुपे छोड़ दिये 4500 रुपे का दे दिया ठीके तो ये क्या मिल गई आपको reduction मिल गई छूट मिल गई in the price of goods के उपर और from the amount to be paid to customer ठीके by the enterprises ठीके जो भी customer ने enterprises को देना था paid करना था ठीके उसके उपर क्या मिल गई reduction मिल गई है ठीके discount allowed may be discount दो तरीके का होता है trade discount होता है और cash discount होता है ठीके ये दो तरह का discount हम पढ़ेंगे यहाँ पे आपके पास questions में आया करेंगा दो तरह का discount ठीके first है trade discount trade discount is the reduction in price by the seller to the purchase of goods when they buy goods of certain quantity or value ठीके अगर वो कुछ quantity या particular value में समान खरीदता है ठीके तब उससे trade discount दिया जाता है यहाँ पे क्या आगया stock और inventory of goods ठीके यहाँ पे stock stock का मतलब जो ready समान है बेचने के लिए त्यार है बेच दो उसे अब ठीके तो यहाँ पे stock goods inventory in case of a trading concern trading का मतलब होता है जिनका काम क्या है बना बनाया समान खरीदना और उससे बेच देना ठीके comprehensive stock of goods remaining unsold ठीके तो यहाँ पे stock का मतलब जो उनके समान देखो ये दो words आपके पास बार बार आएंगे एक तो word आएगा purchases एक word आएगा आपका purchases और एक word आएगा stock ठीके purchases जो word है वो है हमारा expenses ठीके purchases हमारा क्या है expense है ठीके और stock हमारा क्या है asset है ठीके यह हमारा asset है और यह हमारा expense है purchases का मतलब अब भी अब भी हम खरीद के लेके आएं सामान को ठीके तो हमारा खर्चा हो गया हमारी जेब से पैसे गई है ठीक है या फिर जाने वाले हैं दोनों ही आ जाएंगे cash और credit दोनों ही purchases के term में आ जाएंगे ठीक है क्योंकि अभी वो fashion में है ठीक है अगले साल हमें यह नहीं पता कि वो सामान हमारा बिकेगा भी या नहीं बिकेगा ठीक है तो इस तरह से वो क्या बन जाता है हमारी संपत्ती ही बन जाता है ठीक है हम एक तरह से उसे block समझते हैं कि यह पता नहीं अब बिकेगा या नह बिकेगा ठीक है तो इसी तरह इसे नहीं यहां पर यहां हुआ है कि यह जो है इसे हम क्या बोलते हैं remaining unsold है जो बिकेगा नहीं बिका नहीं है वो अभी हमारे पास ही पड़ा है ठीक है in the case of manufacturing concern अगर हम दूसरी तरफ से देखें जो हमारी manufacturing concern है ठीक है it comprises processed goods manufactured for the purpose of sale ठीक है इसमें कौन सी आ जाती है यह inventory यह माल कौन सा आ जाता है जो processed हो चुकी है goods है manufactured हो चुके त्यार माल है ठीक है अब त्यार हो चुका है मतलब यह stock अब ready है बेचने के लिए ठीक है तो यहां पर यह stock दो नहीं ठीक है चाही यह trading concern है चाहे manufacturing है इनका स इसको बेच दो ठीक है अब यह term काफी बड़ी है जो यह line है इसका मतलब काफी बड़ा line मतलब है it is valued इसको कैसे valued किया जाता है कैसे इसका पैसा निकाला जाता है at the cost or net recognizable value whichever is lower दोनों मेंसे जो कम है उसके उपर इसका जो value है वो निकाली जाती है अब देखो जैसे न मैंने आपको बताया कि यह closing stock है यह बच गया हमारा समान 4000 रुपे का ठीक है अब देखो यहां पर पता क्या है हम ना अपनी ना एक टी-शर्ट बेच रहे थे टी-शर्ट जो थी वह इस गर्मियों के सीजन में बहुत अच्छी भी की मेरी टीशन 500 रुपे की बहुत अच्छी टी टी-शर्ट बच गी है चार हजार रुपे की ठीक है अब यह मैंने कहां पर रख दी अपने गोडाउन में रख दी है क्योंकि अभी गर्मी का सीजन खतम हो गया सर्दी आ गी है तो फिर मैंने क्या कर दी है इससे गर्मी के सीजन की यह जो टी-शर्ट ही मैंने रख दी है ग अब देखो यह जो गुडाउन में रख दी हैं यह जो टी-शेट्स मेरी इस साल तो बिकी अगली बार अगले साल हो सकता है यह टी-शेट्स जो है यह आउट्डेटर हो जाएं कोई इसको 500 की पूछे ही ना यह मुश्किल से 400 की बेचू या फिर 300 की हम जो सेल लगा देते हैं डिमांड इतनी ज़्यादा बढ़ जाए हो सकता है इन फ्यूचर ठीके किसी की दुकान पे यह अवेलेबल ना हो सिरफ मेरी दुकान पे हो ठीके और मेरी यही टी-शेट्स 700 की बिकी जाए कुछ भी हो सकता है ठीके यह तो नेक्स्ट येर की बात यह साड़े 400 की बिक सकती ठीके 300 की बहुत पर जब बी हमने अपने एकाउंटिंग करनें अब जब अपने अपने फाइनल अकाउंट मोमट बनाने है तो हमने हमेशे एंटी-इसiper करना है लॉस को कभी भी प्रॉफिट्स को method करते हुए नहीं चलना है हमने कभी यह नहीं砲ा है हमने यह सुचना कि देखना है यह देखो लिखा है जो valued करेंगे हम जो closing stock की हम value निश्चित करेंगे यहां पे कितिन cost जो मेरी cost है कितनी है 500 रुपे और naturalizable value ठीक है जो उसकी reality में naturalizable का मतलब जो market value market में जो उसकी value चल रही है ठीक है उस value में से whichever is lower दोनों में से जो कम है दोनों में से कम कौन है 300 तो अब हम इसे 4000 की नहीं लगाएंगे हम 300 into 8 कितना 2400 की लगा के इसे रखेंगे ठीक है तो यह जो closing stock होता है यह जो बचा हुआ समान होता है इसको हम कैसे valued करते हैं cost or naturalizable value whichever is lower है ठीक है next stock or inventory of raw material ठीक है रा मिटेरियल की stock of raw material रा मिटेरियल का मतलब कच्चा समान है जो अभी बनने के लिए अभी बनेगा ठीक है अभी हम उसकी जो process है वो भी चलेगी अभी हम उसका कच्चा समान लेके आए है ठीक है तो यहां है it comprises the stock of raw material used for manufacturing of goods laying unused ठीक है अभी तो पड़ा है यह ठीक है जो अभी manufacturing होगा ठीक है it is valued at cost or naturalizable value whichever is lower ठीक है इसको भी हम कैसे करेंगे इसी तरह से क्यों यह भी stock है मारे पास पड़ा हुआ है next work in progress work in progress का मतलब क्या है जो समान बन रहा है ठीक है अभी थोड़ा आदा बन चुका है आदा बनने के लिए रहता है ठीक है it is stock that is process of being finished ठीक है अभी finished होने जा रहा है जैसे अभी cloth है cloth की shirt बनने जा रही है जिसका अभी collar लगाना है और pocket लगानी है ठीक है तो अभी बनने जा रहा है ठीक है they are partially finished goods आदा तो बन चुका है it is valued at an aggregate of cost of raw material ठीक है ये क्या है कहते है वेल्यूड किया जाता है aggregate of cost of raw material की total cost ली जाती है total cost का मतलब जैसे की cost of labor wages इसमें add की जाती है other production cost ठीक है जैसे की power fuel यूज किये जाती है power का मतलब electricity ठीक है जो बड़ी बड़ी मशीने चलती है तो उसमें हमें बिजली की use नहीं electricity नहीं यूज करते हैं हम word यूज करते है power क्योंकि उसमें हमें more volt की ज़रूरत ज्यादा power की ज़रूरत पड़ती है ठीक है fuel का मतलब उसमें जो oil जो petrol जो grease जो भी चीज़े आपको use करनी होती है ठीक है तो यह सारी cost उसमें क्या होती है involve होती है ठीक है यह हम practically करेंगे तो आपको यह terms जादा अच्छे से clear हो जाएंगे ठीक है next है हमारी term trade receivables ठीक है trade receivables का मतलब क्य होता है it is the amount receivable for goods sale of goods ठीक है यह वो amount होता है जो receivable है अब भी हमारी जेब में आने वाला है जो हमने goods को बेच दिया है ठीक है और या फिर हमने services दे दी है ठीक है जैसे कि हमने transportation का उनका समान जा उन्होंने बोला था बरेटा से हमारा समान जी दिल्ली ले जो ठीक है तो हम ब कैसे आने वाले पड़ी है ठीक है तो stating differently it is the amount to due from the customer ठीक है यह वो पैसा होता है जो customer से अभी आने वाला पड़ा है ठीक है तो किती trade receivable is sum total of यह क्या होता है trade receivables दो चीजों से बना हुआ है ठीक है trade का मतलब विवपार receivables का मतलब जो आने वाला पड़ा है पैसा ठीक है य दो transactions को ठीक है यहाँ पे दो terms आएंगी debtors plus bills receivables is equal to trade receivables ठीक है चाहे debtor है चाहे bill receivable है दोनों ही क्या है trade receivables है ठीक है अब देखो यहाँ पे debtor is a person debtor क्या है वो person है या फिर वो entity है entity का मतलब कोई shop हो सकती है कोई company हो सकती है ठीक है अब company में काम करने वाले 200 person है तो हम उनका एक एक का नाम थोड़े ना लेंगे हम उनको उनकी company का नाम लेंगे कि वहाँ पे जो company है जैसे कि ABC company है उससे हमने पैसे ले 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 है ठीक है goods even sold to person ठीक है goods जब भी आपने person को sold करनी है credit के उपर that person is called debtor ठीक है उसको हम क्या बोलते है debtor बोलते है because he owns that much amount to the enterprises ठीक है क्योंकि उसने वो पैसा enterprises से ले रखाया और उसने उससे देना है ठीक है तो क्या बन जाता है वो debtor बन जाता है ठीक है अब देखो bill receivable, bill receivable का मतलब जो bills अभी आने वाले पड़ी है ठीक है जो देखो एक तो person जो है वो मूझ से बोलके कह देते हैं कि हमने इतने पैसे देनी है ठीक है एक हम bill बनाके लेके आते हैं ठीक है और bill बनाके जब आपके पास आता है ठीक है तो वो bill जो आने वाले है यह accept किया जाता है accept का मतलब माना जाता है debtor के द्वारा कि हां जी मैं आपको इतने time के बाद यह पैसे दे दूंगा ठीक है और यह जो bill of exchange है यह negotiable instrument होता है ठीक है यह हमने आगे जाके पूरा detail में chapter है इसका वो पढ़ेंगे हम ठीक है तो यह bill of exchange जो होता है ठीक है न यह debtor के द्वारा accept किया जाता है कि मैं आपको यह पैसे दे दूंगा और इसका time period छो होता है वो कितना होता है 3 months का होता है ठीक है तीन महिने का time period होता है ठीक है उसके बीच बीच में यह पैसे एक साल के बीच बीच में ठीक है अगर यह नहीं देता फिर हम क्या डेक्लियर कर देते हैं बैड डेट्स ठीक है और अमांट कब रसीव हो जाना जाए जो भी उसकी स्पैसिफाइड डेट है ठीक है विदिन थ्री मन्स तीन महीने के बीच बीच में ठीक है नेक्स्ट है ट्रेड रसीवेबल ठीक है इटेस अमांट पेबल जैसे यह रसीवेबल था यह क्या है पेबल है यह अभी देने वाले पड़े हैं ठीक है जो आपने गूट्स कैसे की है खरीदी है कैसे क्रेट पे ठीक है यह आप गूट्स भी करी सकते है या फिर जो आ एंटरपाईज़ के देने वाले परी हैं टू ट्रेड पवल इसन सम टो तोल वह किस से बनता है categories और बिल वो जिस करदीटर का मतलड़ क्या होता है एससी तरह से बिल खेवल धी देने बनाएं जाता है और accept किया जाता है यह कौन करेगा हम करेंगे कि हम आपके इतने time के पाद पैसे देंगे और उस specified date को हम उसे पैसे क्या कर देते हैं दे देते हैं और देने ही देने चाहिए ठीक है यह हमारा यह complete हो गया है देखो cost cost का मदब क्या होता है cost it is the amount of expenditure यह expenditure का वो amount है incurred on और attributable to a specified article जो भी एक particular specified article product activity पे इंकर होता है जैसे कि एक t-shirt है मैंने कितने की करीदी मांसो की बेची कितनी की मैंने 800 तो मैंने 300 रुपे का क्या कर लिया profit का लिया तो यह क्या है इसकी cost है कीमत है amount of expenditure है incurred on और attributable कोई भी एक specific article या product या activity पे जो हम कहते हैं कि हमें इतना पढ़ गया इतनी कीमत पढ़ गई है ठीक है इतनी cost पढ़ गई है इसके ठीक है लागत next है voucher vouchers क्या होते हैं किते voucher is an evidence evidence होता है एक सबूत होता है of business transactions ठीक है जिसमें आपके accountant या आपके जो आपका वो होता है clerk होता है उसके द्वारा लिखा जाता है ठीक है evidence होता है एक सबूत होता है example of vouchers हम आगे पढ़ेंगे cash memo, invoice, bill, receipt, debit, credit ठीक है यह सारे आप आगे बनाओगे जाके ठीक है यह vouchers जो है यह business की transactions की lane देन दिखाते हैं क्या debit हुआ क्या credit हुआ ठीक है next discount discount का मतलब होता है छूट देने discount देना it is the reduction in the price of goods ठीक है यह क्या होती है reduction होती है आपको goods के price के उपर reduction मिल गई जैसे की समान था 500 रुपे का समान था उसने आपको 50 रुपे छोड दिये 4500 रुपे का दे दिया ठीक है तो यह क्या मिल गई आपको reduction मिल गई छूट मिल गई in the price of goods के उपर और from the amount to be paid to customer ठीक है by the enterprises ठीक है जो भी customer ने enterprises को देना था पेड गरना था ठीक है उसके उपर क्या मिल गई रेडक्शन मिल गई है ठीक है फर्स्ट है trade discount trade discount is the reduction in price by the seller to the purchase of goods when they buy goods of certain quantity or value ठीक है अगर वो कुछ quantity या particular value में समान खरीता है ठीक है तब उससे trade discount दिया जाता है next हमारे term है bad debt bad debt का मतलब क्या होता है debt का मतलब होता है करजा अगर हमने किसी को पैसे दिये हुए है उधार पे ठीक है उसको बोलते हैं debt हमने किसी को करजा दिया हुआ है ठीक है अगर वो करजा डूब जाए ठीक है तो उसे बोलती है bad debt कि हमारे जो करजा है वो क्या हो गया बैड हो गया है ठीक है तुसे राइट आफ कर दिया अपनी बुकस में से निकाल दिया उसे एक बाछ दिकल एर कर दिया क्या लास्टीक है because it has become irrecoverable ठीके क्यों क्योंकि अब वो कभी भी recover हमें नहीं होने वाला ठीके it is loss for the business ये business का loss होता है and this debited in P&L account ठीके तो इसलिए ये अभी आपको rules नहीं आते हैं तो आपको P&L का पता नहीं चलेगा आगे जाके हम इसको detail में कर लेगे ठीके फिलहाल सिरफ आपको term समझ आनी चाहिए ठीके next है balance sheet balance sheet क्या होती है जैसे मैंने आपको पहले ही बताया है कि balance sheet एक financial statement होती है ठीके financial statement का मतलब क्या होता है जो आपकी financial position को बताती है ठीके अब देखो जैसे कि आपके पास finance यह हमारे पास जैसे कि यह देखो next यह हमारी क्या है balance sheet ठीके यह balance sheet की यहाँ पर balance sheet में हम हमेशा debit या credit side नहीं बोलते कभी भी ठीके balance sheet की left hand side जो होती है वो होती है liability side और जो right hand side होती है वो होती है asset side ठीके तो हमने पढ़ा था कि liabilities business में liabilities कितने तरह क्यों होती है two types internal liabilities and external liabilities ठीके internal का मतलब क्या है जो business में रहते हुए मालिक के द्वारा दिया जाता है उसको बोलते है internal liability जैसे कि मालिक capital देता है business में वो internal होती है और external further two types की होती है कौन कौन सी है current liability जिसका time period less than one year होता है और non current liabilities जिसका time period more than one year होता है ठीके अब जैसे कि आपकी creditors है आपने समान को आपने अपने goods को उधार पे ले रखा है ठीके तो यह आपके creditors हैं और जो creditors हैं ठीके उनको आपने पैसा within one year दे देना है ठीके तो यह आपकी current liability होई और आपने ना मानलो bank से loan ले रखा है ठीके ना और वो आपने 5 साल के लिए ले लिया है ठीके तो यह आपकी non current liability होई क्योंकि यह more than one year के लिए है ठीके अब देखो यह जो time है यह जो आपने current या फिर non current liabilities लेते हैं ठीके यह किस बेस पे लेते हैं क्योंकि जो हमारा financial account है ठीके यह हमारा क्या है यह हमारा financial account है ठीके तो यह कब बनता है at the end of the year end of the year ठीके हर साल बनता है और कब बनता है अखीर में ठीके और जो items balance sheet में ठीके इसको देखके time period को define किया जाता है इस एक साल को ठीके कि एक साल से ज़ादा use होगी यह एक साल से कमी ठीके next उसके बाद है अगर मान लो आपके मालिक ने पैसा लगाया एक लाक रुपया आपने बाहर वालों के पैसे देनी है creditors है आपके पचास हजार के और आपने मान लो loan कितने का ले रखा है loan मान लो आपने ले रखा है bank से तीस हजार तो यहाँ पर हमारी liability कितने आगए यह है total 1 lakh अब next है asset asset भी mainly कितने तरह के होते हैं बस दो तरह के ही होते हैं कौन कौन से current assets और next कौन से होते हैं non current assets current का मतलब क्या होता है जो एक साल के बीच बीच में ही हमारी संपत्ती cash में convert हो जाती है ठीक है एक तो जैसे debtors जिन्होंने हमें पैसा देना है एक साल के बीच बीच में हमें पैसे दे देती हैं ठीक है next उसके बाद आपका closing stock जो stock आपका बचा हुआ होता है ठीक है वो भी इसी में आ जाता है आपके पैसे cash में पड़े हैं वो तो already cash में ही है ठीक है और जो bank में पड़े हैं ठीक है cash में convert हो जाएंगे ठीक है अब यह आपकी संपत्ती है जो एक साल के बीच की है और next क्या है non current asset non current में क्या क्या जाएंगे building furniture जिनका time period कितना है more than one year जो एक साल से ज़ादा के लिए आपने use करते रहना है ठीक है building furniture machinery whatever यह सारा है ठीक है अब देखो अगर हम देखे तो यह total कितने के हैं हमारे सारे ही 80,000 के और यह total कितने के हैं one lakh के और यह भी total one lakh 80,000 आगे ठीक है यह देखो balance sheet का left hand side और right hand side हमेशा ही equal होता है ठीक है अब देखो यहाँ पर यह हमारी क्या provide कर रही है हमें हमारी financial position बता रही है ठीक है आपकी अब asset क्या होते है हमारी properties हमारी संपत्ती ठीक है liabilities क्या होती है हमारी देंदारी है जो हमने देनी है लोगों को ठीक है चाहे वो internal है ठीक हमारे business में काम कर रहे है चाहे external है बाहर है business के ठीक है फिर वो ये देखेगा कि अगर ये person मेरे से 30,000 रुपे का loan ले रहा है ठीक है तो क्या इसके पास इतनी property है ठीक है कि ये क्या करे मेरे उस loan की भरपाई कर सके ठीक है रखे मुझे in future वो loan जो है वो वापिस कर दे ठीक है प्रॉपर्टी कितने की पड़ी है 1,80,000 की property है ठीक है और यहाँ पे हमने external scale के देने कितने है 80,000 देने है ठीक है और मालिक को कितना देना है 1,00,000 देना है ठीक है मालिक को तब दिया जाता है अगर बचे ठीक है अगर नहीं बचता तो मालिक को sole proprietorship में कुछ भी नहीं मिलता है ठीक है तो यहाँ पे इसकी liabilities जो होती है वो हमेशा ही क्या होती है unlimited होती है in case of sole proprietorship ठीक है यह हम पढ़ेंगे आगे next उसके बाद है balance sheet के बाद next हम पढ़ेंगे book value ठीक है जर्नल लेजर ठीक है ना दो बनाते हैं अपनी transactions record करते हैं और उसको journal transactions record करने के बाद ठीक है ना अपनी एक primary होती है book एक subsidiary होती है ठीक है उसके बाद उन सबी को अपनी books में transfer कर देना होता है cash book purchase book bank book laser जैसे के अपने बनानी है ठीक है trial balance balance sheet P&L account ठीक है ये सारी ही books होती है इनके बीच में लिखी हुई जितनी भी values होती है पैसा होता है ठीक है उसको बोलते है book value ठीक है तो के तो accounts इसमें कौन-कौन सी books of accounts आती है हमारी जैसे कि first है this the record of books of accounts जो transactions हम किसमें record करते है books में जैसे कि cash book bank book journal laser ये हम आगे जाके बनाएंगे सारे ठीक है next cost of goods sold ये मैंने आपको पहले ही बता दिया है cost of goods sold का मतलब क्या होता है cost of goods sold का मतलब जो आपने या तो मैंने cycle जो है वो खुद त्यार किया produce किया ठीक है तब मेरी cost कितने की पढ़ी है 18-100 रुपे का मेरा cycle बनके त्यार हुआ ठीक है या फे अगर मैं खुद खरीद के लिखिया ही हूँ अगर मैं एक trader हूँ ठीक है दोबरा मनाया cycle ले यह है तब मुझे उसकी purchase cost कितनी पढ़ी है 18-100 ठीक है तो cost का मतलब क्या होता है जो भी आपने सामान खरीदा है इसको हम purchase cost भी बोल देते हैं ठीक है purchase को क्या बोलते है cost जो आपने खरीदा है सामान ठीक है तो यहाँ पे purchases इसको क्या बोलते है cost of goods sold ठीक है इसको cost बोलते है कि कितना है goods जो बिके है बिकने वाले goods की cost कितनी है 18-100 ठीक है plus अब हम यह जो goods है ठीक है नहीं यह 1800 के goods हम 18-100 में थोड़े न बेच देंगे ठीक है हम इसे कितने के बीचेंगे अपने goods को कम से कम चलो हम लगा लेते हैं कि हम 200 रुपे का profit कमा रही है इसके ओपर profit ठीक है तो हम इस profit को क्या बोलते है gross profit ठीक है जब भी अपने operating गोड़े के ओपर कोई profit कमाना है उसको बोलते है gross profit ठीक है is equal to अब हमने 2000 रुपे की क्या कर दी है sales ठीक है तो इसको हम बोलते है net sales ठीक है क्या बोलते है इसको net sales ठीक है cost of goods sold हमारे कितने के थे 1800 के 200 रुपे का आपने GP कमा लिया है और 2000 रुपे की आपने क्या कर दी है net sale कर दी है ठीक है next उसके बाद क्या है next है आपके पास the cost of goods sold is the direct cost ठीक है जैसे मैंने आपको क्या बताया direct का मतलब जो आपकी factory में खर्चा आता है ठीक है कोई भी product बनाने के लिए ठीक है attributable to the production of goods sold और services ठीक है अगर आपने कोई services दी है तब भी उसके उपर जो खर्चा है या फिर अगर आपने कोई good से बनाए है ठीक है next है credit और debit ठीक है जब भी आप कोई account बनाओगे ठीक है कोई भी account जो किस shape में होगा T shape अब देखो यह जो balance sheet है यह हमने बनाई यह किस shape में थी balance sheet हमारी T shape में ठीक है पर balance sheet का कभी debit या credit side नहीं होती ठीक है balance sheet की हमारे की कौन से side होती है liability and asset side ठीक है और यहाँ पे जो भी आपने account बनाना है T shape ठीक है जैसे की हमने बनाया है capital account ठीक है तो उसकी हम यहाँ पे ठीक है जो left hand side होगी उसे हम बोलते है debit side हरे कोई भी account बने ठीक है चाहे capital account बने चाहे purchase चाहे मोहन पाहें जो मर्जी बने ठीक है उसकी left hand side debit ही होगी कभी भी ऐसे नहीं होता कि उसकी यह side credit हो ठीक है और right hand side कौन से होगी हमेशा ही credit side होगी ठीक है तो यहाँ पे next है किते debit credit side ठीक है credit के बारे में बता रहे है credit is the right side किते of an account ठीक है यह right hand side होती है ठीक है if an account is to credited अगर हमने कोई भी account को credited करना है ठीक है वो question में लिखा होता है then the entry is passed to credit side तो वो हैस entry passed हो जाएगी credit side ठीक है यह हमें laser में समझा जाएगी बात in such an event it is said that the account is credited ठीक है जैसे वो credit side आएगी हम क्या बोलेंगी कि उस person का या फिर उस चीज का ठीक है goods का या फिर कोई भी expense का ठीक है कौन सा side हो गया credit side हो गया ठीक है it has been derived from the Italian word credit to you ठीक है यह किस से बना हुआ है credit to you से बना है ठीक है next है debit ठीक है debit का भी वैसे ही है ठीक है यह two parts होते है debit और credit ठीक है left hand side को हम कौन सी side बोलते है debit side ठीक है और जो भी account transfer होगा debit side उसको हम क्या बोलते है debit ठीक है यह भी Italian word से ही बना है debit to say ठीक है next है depreciation ठीक है ठीक है यह आपके asset देखो goods चो होते है वो तो जैसे आते है हम वैसे ही उनको क्या कर देते है बेच देते है ठीक है हम उनको कभी भी use नहीं करते अगर use नहीं करते तो वो कभी उसकी value भी नहीं फॉल होती ठीक है पर जो asset है उसको थो हम totally use करते है बार बार use करते है ठीक है जैसे कि हमारी building होगी machinery होगी furniture होगया ठीक है तो उनकी value use करने से क्या हो जाती है घट जाती है fall हो जाती है ठीक है because of the uses and with a flux of time ठीक है यह ज़रूरी नहीं है कि यह use करने से ही कम होती है ठीक है time के change होने से भी ठीक है किसी भी asset की value क्या हो जाती है गिर जाती है ठीक है जैसे outdated हो जाता है ठीक है कोई भी सामान ठीक है तब भी हम क्या बोलेंगे कि वो depreciate हो गया ठीक है और absence or accident ठीक है यहां फिर accident हो जाता है जैसे कि कोई नई गाड़ी है ठीके अभी नई ही थी ठीके पहले दिनी चला रहे है accident हो गया तो उसकी value क्या हो जाएगी follow जाएगी ठीके next it is an allocation of cost ठीके just हम cost को allocate करते हैं allocate का मतलब क्या होता है उसकी हम valuation करते हैं ठीके हम exactly नहीं बता सकते कभी भी depreciation को के हाँ भई इतनी ही depreciation हुई है ठीके जस्ट हम उसकी valuation करते हैं valuation का मतलब क्या आता है जो हब एक person के point of view से different होगी ठीके कोई तो उसी चीज की value बताएगा कि ये 10% fall हुई है कोई उसी चीज की value बताएगा 5% fall हुई है ठीके जैसे कि आप अपनी second hand चीज बेचने के लिए जाते हो ठीके तो आपको भी exactly पता नहीं होता कि इसके दाम हमें कितने मिलने वाले है ठीके फिर भी आप estimation सा लगाके कह देते हो चलो मैं अपना समानी इतने का बेचना चाहता हूँ वो सामने वाला बताता है फिर नहीं मैं तो इतने का खरीदूंगा ठीके तो उसकी allocation की जाती है expected ठीके exactly उसकी सिरफ expected useful life को देखे ठीके हम यह सोचते हैं कि हमारा यह जो asset है यह इतनी साल तक क्या हो जाएगा चलता रहेगा जिसके according to हम उसकी क्या निकाल देते है डेप्रिसेशन निकाल देते है ठीके अब देखो जैसे कि एक मानलो कि आपने ने एक mobile खरीदा ठीके मैं एक mobile खरीदा और ना वह जो मेरा mobile है ठीके फो जो उसकी cost है वह मैंने अब चलो मैंने depreciation निकाल निकाल ने अपने तो हम कैसे निकालेंगे जैसे कि मैंने mobile खरीदा कितने का खरीदा है मैंने 10,000 रुपे का mobile खरीदा ठीके और मैंना just estimation लेके चल रही हूं कि यह मेरा mobile जो है यह 10 साल तक तो कहीं नहीं गया, ठीक है? हम just estimate लेके करते हैं, कि चलो 10 साल तक यह मेरा mobile जो है, यह चलता रहेगा, ठीक है? और यह जो मेरा mobile है, ठीक है? और जब यह 10 साल बाद बिकेगा, तो मैं सोच रहे हूं है, कितने का बिकेगा, सिरफ 2000 रुपए का बिकेगा, ठीक है? यहाँ पर क्या होता है उसकी cost of जो भी आपका asset है हमारा asset क्या था mobile ठीक है हमने उसकी cost लगा ली यहाँ पर क्या होता है estimated scrap value ठीक है जो at the end of the time after 10 years मेरे क्या होगा बिकेगा scrap में जाएगा और estimated useful life ठीक है यह estimated useful life है अब देखो इसके depreciation निकालो कितने आएगी 8000 by 10 कितने आगी 800 रुपया तो it means हर साल मैं इसे ठीक है कितने का reduce कर रही हूं 800 रुपय का मेरी जो depreciation है वो कितने की है 800 रुपय की ठीक है मेरा जो mobile है वो हर साल 800 रुपय का घस रहा है ठीक है fall or use की value कितनी 800 की ठीक है तो यहाँ पर हमने क्या निकाल दिये depreciation निकाल दिये ठी valuation किया है ठीक है जो कुछ लोग इसे 8 साल बोलेंगे कुछ 2 साली बोलेंगे कोई एक साली बोलेगा ठीक है सब की अपनी अपनी estimations होंगे ठीक है next है entity ठीक है entity का मतलब क्या होता है identity an entity means an economic unit, ठीक है entity का मतलब होता है कोई economic unit, economic का मतलब जो पैसे कमाने के लिए खोला गया है ठीक है which perform economic activities जिसमें पैसे कमाने के लिए कोई भी activities की जा रही है ठीक है जैसे कि Reliance Industries है, Bajaj, Auto है, Maruti है, Tesco है ठीक है तो business entity कौन सी होगी, जो law according to, ठीक है न, किस चीज़ के लिए इंगेस है, business की activities के लिए ठीक है, business की activities हमने feature पड़े थे इसके ठीक है, ठीक है तो these include proprietorship firms ठीक है, इसमें proprietorship firm, proprietorship firm का मतलब एक ही person चलाता है ठीक है, वो भी आ जाती है, partnership भी आ जाती है, corporations, company सारी ही आ जाती है ठीक है, an accounting system is always devised for the specific business entity ठीक है, card accounting entities, ठीक है, तो यहाँ पे हम इन सभी के cases में क्या बनाते हैं अकाउंट से बनाते हैं, पर हर एक का अकाउंट उसकी identity के according to ही बनता है ठीक है, किसी का अकाउंट जो है, किसी का अकाउंट जो बनता है, वो fully legal requirements के according to बनता है ठीक है, जैसे कि corporations, companies का अकाउंट बनता है, ठीक है, यह जो proprietorship और partnership firm होती है क्योंकि registration compulsory नहीं होती, ठीक है, तो इनका जो अकाउंट होता है, ठीक है, वो उसमें legal formalities की इतनी सवरूरत नहीं होती ठीक है, next उसके बाद है, entry, ठीक है, entry का मतलब enter करना किसी भी चीज़ को, ठीक है ठीक है, अब किते transaction और event, ठीक है, यह दो तरह से आपके पास वात आती है, एकोती है transactions, एकोती है events, ठीक है, transactions का मतलब क्या होता है, lane देन करना, ठीक है, जब आप कोई भी पैसे का lane देन करते हो, ठीक है जैसे कि goods को खरीदा, तो हमने खरीदा, goods को बेचा, हमने बेचा, ठीक है, इनको क्या बहुते हैं, transactions, ठीक है, और events, events का मतलब क्या होता है, जो भी outcomes, जो भी, जैसे कि कईबर क्या होता है, goods are destroyed by fire, ठीक है न, goods को आग लगी है, तो ये कोई घटना घटगी है, जो हमने नहीं की ठीक है, पर ये जो goods को आग लगी है, ठीक है, ये goods क्या थे, rupees 1000 के goods थे, ठीक है, तो हम इनको measure तो कर सकते हैं न, in terms of money में, ठीक है, जैसे हम transactions को measure कर रहे थे, कि हमने goods खरीदी, कितने की खरीदी, 20,000 की, हमने goods बेची, कितने की बेची, 50,000 रुपे की बेची, ठीक है, तो य ये जो हमारी entry है, ठीक है, ये हम क्या करते हैं, उसी rupees के according to, ठीक है, जो भी transaction आपके पास आई है, ठीक है, but in case, आपके पास जो transaction आई है, ठीक है, वो आपने goods लिखा हुआ है, कि हमने purchase किया, देखो, जैसे कि हमने लिखा है, purchased goods, 4 rupees, 20,000, अब हमने ये लिखा है, ठीक है, त ठीक है, इसको हम अपने accounts में क्या कर लेंगे, enter कर लेंगे, हम इसे enter करेंगे अपने account से, ठीक है, क्या करेंगे, कि हमने 20,000 के goods खरीद लिए है, ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम cash account बनाएंगे, तो हम दिखाएंगे कि हमारी जेब से इतनी cash क्या हो गई है, चली गई है, ठी हमारे account में enter होता है इसको बोलते हैं हम entry ठीक है और transaction और event when recorded in the books of account is known as entry इसको क्या बोलते हैं entry बोलते हैं ठीक है next is insolvent insolvent का मतलब जिस बंदे का दिवाला निकल जाए ठीक है न दिवाला का मतलब क्या होता है कि उसके पास पैसे नहीं है कि वो आपके पैसे जो आपका कर जाए वो दे सके ठीक है insolvent is a person और enterprise ठीक है यह ज़रूरी नहीं है कि यह कोई person ही है कोई company भी हो सकती है कोई दुकान भी हो सकती है कोई firm भी हो सकती है partnership के ठीक है which is not in a position to pay it stat ठीक है वो इस position में ही नहीं है कि आपके पैसे वाफिस कर दे ठीक है next है हमारी debate rebate का मतलब क्या होता है reduction in price ठीक है यह भी price में reduction है जैसे हमने discount पड़ा था ठीक है discount में हमने दो तरह कि discount पड़े थे एक trade discount होता है और एक कौनस उता है cash discount होता है ठीक है जो ट्रेट discount है ठीक है को कब दिया जाता है trade discount हम तब देते हैं जब हमने किसी dealer को ठीक है ना किसी अपने wholesaler को थोक में समान देना होता है उसमें हम quantity को preference देते हैं कि जितनी ज़्यादा quantity हमसे खरीदी जाएगी हम उसे उतना ही ज़्यादा discount देंगे ठीक है और cash discount कब दिया जाता है for cash की encouragement के लिए है ठीक है कि cash हमें कोई person जल्दी से जल्दी दे दे ठीक है जैसे कि हमें किसी की दुकान से समान देने गई मैंने 10,000 का समान खरीदा ठीक है तो उस person को मैंने कहा कि मैंने 10,000 का समान खरीदा है आप मुझे कुछ तो discount दो वो कहता है चलो मैंना आप 1,000 रुपे आपके माफ कर देते हैं मैं अब उसे कितने दूँगी 9,000 रुपे ठीक है तो अब जग आपने उससे time उसे cash दे देती है ठीक है तो cash देते हुए वो person क्या करेगा आपको 1000 का कह देदेगा discount देदेगा ठीक है तो ये cash discount था अब next rebate rebate भी reduction ही होती है जो आपको price में reduction मिलती है ठीक है पर ये discount दोनों discount से अलग है ठीक है तो किते reduction in price allowed by seller of goods after goods have been sold ये कब मिलता है trade discount और cash discount तो आपको कब मिलता है at the time of sales ठीक है जब आपकी sale हो रही है ना उस time पे आपको मिलता है ठीक है पर rebate आपको कब मिलता है जब आपकी sale हो चुकी है ठीक है उसके पास पहुंच गया आपके goods ठीक है तो कहते है stating differently rebate is offered and allowed on sale completed in the past जब वो past में complete हो चुकी है उसके बाद ही आपको दिया जाता है ठीक है it is allowed for the reason other than ठीक है ये trade discount वाला reason नहीं होता कहता और reason होता है और reason क्या होता है for example discount allowed because of poor quality of goods ठीक है जैसे हम कहते है ना दुकानों पर sale लगी होई है ठीक है ना समान खरीद लो ठीक है तो यहाँ पर यह poor quality का goods होता है या फिर ठीक है ना या outdated goods होते है ठीक है ना जो कोई लेना नहीं चाता ठीक है उनके ओपर क्या दे दी जाती है फिर rebate दे दी जाती है ठीक है next है solvent ठीक है अब insolvent का मतलब जिसका दिवाला निकल गया है जो इस position में नहीं है कि आपके debt आपको वापिस कर सके solvent का मतलब जो इस position में है ठीक है solvent is a person और enterprise which is in a position to pay its debt ठीक है वो इस position में है कि आपके debt वो आपको वापिस कर दे ठीक है अब ये आपकी सारी terms complete होगी है thank you very much